हेलो फ्रेंड्स नमस्कार मैं दंदनी आज आपके लिए फिर एक लेकर आई हूँ और यह बैग कहीं थोड़ी दूर के लिए जाने के लिए थोड़ा बहुत समान पास में हो परस हो चश्मा हो कुछ भी रखके ले जाने के लिए बड़ा ही यूजफूल है इसको हमने इस तर किया है और इसको शेप देने के लिए बस इतना ही रखा जा सकता है और इसमें मैचिंग के हिसाब से हमने यहां पर बेल्ट दे दी है और अंदर जो कपड़ा दिया है उससे हमने ठोरी दे दी है तो यह कुल मिला करके एक कलर कॉम्बिनीशन के साब काफी खुब सूरत जाना है आज जो हम बैर बनाने जा रहा है उसका मेजरमेंट कुछ इस तरह से है कि जो इसकी विर्थ है वो है 15 इंच 15 इंच और जो लेंद है इसकी यह पूरी हमारी पास है 30 इंच यह 15 है और यह वन पीस में 30 इंच है सेम यह जो कुल्टेट पीस लिया है हमने इसमें भी यह 15 है और यह पूरा 30 इंच है अब इसमें हम काम स्टार्ट करेंगे सबसे पहले मेजरमेंट करेंगे 15 इंच क्या जो एरिया है उधर से हम 3 इंच डाउन जाएंगे पूरा 3 इंच पर हम निशान लगा लेंगे फिर 1 इंच पेस्ट होडेंगे और इस पर भी निशान लगा लेंगे सेम प्रोसीजर इस साइड भी करेंगे इसको निशान लगाने वाद यह हमारे पास निशान लगा लिया हमने कुल्टेट पीस पे और यह हमारे पास प्लेन पीस हो गया इसके अलावा हमने यहां पर लिया है 26 इंच की दो बैल्ट 30 इंच की दो डोरी 30 इंच 30 इंच की दो डोरी और दो गुडेन बीट्स ली हैं इसका सेंटर निकाल लेंगे दोनों साइट से सेंटर निकालने के बाद यह जो सेंटर है यहां से 4 इंच इधर 4 इंच इधर निशान लगाएंगे यह निशान लगा लिया हमने और यह जो बैल्ट है हमारे पास इसको हम यहां पर जोड़ देंगे और यह जो हमने यहां पर वन इंच का मार्जिन दिया है इसको हमें पीछे साइड में निशान लगाना है और आगे भी रहेगा पीछे भी रहेगा तो दोनों तब हम मार्क कर लेंगे और इसको हम दोनों को मिलाएंगे और यहां पर यह जो वन इंच का हमने अंदर मार्क छोड़ा था बाहर भी निशान लगा लिया है इस पर हमें मशीन नहीं चलानी है यहां पर मशीन चलाएंगे इसको छोड़ देंगे और फिर पूरा यहां पर मशीन चलाएंगे और यहां पर यह दिखा दूमें कि जो हमने वन इंच का एरिया चोड़ा था यह मेरी फिंगर बाहर आ गई है और इस तरह से यहां पर फोल लटना है अब बाटम के साट चलें यह जो फोल्ड आया है बाटम का इस पर हम एक निशान लगा लेते हैं इस तरह से करके यहां से ट्ू इंच मार्क करेंगे और यहां पर टू इंच का मार्क करेंगे त्वाइटू का एक स्कौइर बना लेंगे सब तरह इस तरह से निशान बनाने के बाद इसको हम इस तरह से खोलेंगे और इसका बॉटम बनाएंगे तो यह जो निशान लगाया था इससे और यह जो सिलाई है यह दोनों को मिला करके यह जो लाइन आई इस पर हम मशीन चला देंगे कट कर देंगे सेम प्रोसीजर में इधर भी निशान लगाएंगे सिलेंगे और कट कर देंगे यह हमारा कुछ शेप इस तरह से आ जाएगा अब हम लेंगे प्लेन पीस को पूरा इधर से जोड़ देंगे यहां से हमने फोल्ड किया है जो 30 इंच का एरिया है उसको 15 में करते हुए यहां यहां साइड में जोड़ देंगे इसमें भी बाटम की तरफ टू बाई टू का निशान लगाएंगे कॉर्णर से कॉर्णर मिलाते हुए इसका भी बाटम बना देंगे अब यह पूरा बैग हम इसके अंदर डालेंगे कुल्टेट पीस की सिलाई और इसकी सिलाई दोनों को यहां पर हम मिला देंगे और पिन लगा देंगे हेंडल सब दोनों साइड अंदर कर देंगे और यहां पर यह जो हमने बैल्ट अंदर लगाई थी बैल्ट का इतना एरिया उपर की तरफ से इतना छोड़ देंगे और बाकी चार्व तरफ गुलाई में मशीन चला देंगे इसको सिलने के बाद यह जो हमने यहां पर सिलाई नहीं की थी वहां से पूरे बैक को हम बाहर करेंगे यह हमारा पुरा बैक बाहर आ गया इसको अंदर करेंगे यह जो खुला हुआ पीस था इसको अंदर करते वे यहां से कि मोड़ते वे सिल देंगे और पुरा गुलाई में सिलते चले जाएंगे इसको सिलने के बाद लाइनिंग जितनी भी है उसको अच्छे से अंदर कर देंगे और यह यह जो टू इंच के स्पेस पर हमने यहां पर जो निशान लगाया था यह एक मशीन इस पर चलाएंगे और एक मशीन इस पर चलाएंगे पुरा गुलाई के साथ और लाइनिंग पूरी अंदर सीधी होनी चाहिए यह हमने पहली मशीन चलाई अब उसके नीचे जो लाइन कीची थी उस पर मशीन चलाएंगे और गी बैग हमारा अभी इस तरह से कंप्लीट हुआ है अब इसमें हम डोली डालेंगे यह जो हमने यहाँ पर गैब दिया था यहाँ से डोली डालेंगे और दूसी तफ से निकाल लेंगे झालेंगे यह यह जो हम झालेंगे यह झालेंगे यह यह और यह हमारा बैग को चिस तरह से कंप्लेट हो जाए अब ज़रोत पढ़ने पर इसको हम खोल भी सकते हैं इसमाल भी कर सकते हैं इसमें काफी स्वेस है यह देखिए और नहीं तो इसको इतना सा भी करके छोड़ देंगे तो यह स्टाइलिश दिखने लगेगा तो यह था आज का हमारा चोटा सा बैग कलर फुल यूसफुल उमीद है पसंद आया होगा लाइक करें शेर करें सब्सक् करें